कमोडिटी मार्केट से जुड़ी हर खबर सिर्फ NewsMarkets24 पर। खबर काम की।
नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel news market 24। खबरों में बात करेंगे खाद्य तेल बाजार के बारे में। तो विदेशी मार्केट में बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ कारोबार देखा नहीं गया है। विदेशी बाजारों का असर आपको घरेलू मार्केट में देखने को मिल सकता है। आज खाद्य तेलों के दाम घरेलू बाजार में तीन से आठ रुपए तक कमजोर खुले हैं। मलेशिया में पाम तेल के दाम वायदे मार्च में जो वायदा अनुबंध है वो पंद्रह रिंगिट तक कमजोर हो चुका है। तीन हज़ार सात सौ बीस से लेकर तीन हज़ार सात सौ तीस रिंगिट के बीच प्रति टन में बाजारों में कारोबार देखा जा रहा है। शिकागो में भी सोया तेल में सुधार दर्ज करा गया, इसीलिए हाँ घरेलू मार्केट में भी खाद्य तेलों की कीमतों में हल्की तेजी और मंदी बने रहने का आसार नजर आ रहा है। मार्केट में विदेशी बाजारों में तो ऑलरेडी गिरावट है, सीबीओटी में भी गिरावट है, केएलसी में भी नरमी दर्ज करी गई है। जिन सारी चीजों का असर आपको घरेलू बाजार में देखने को मिल सकता है। इसके अलावा एक और खबर आ रही है कि भारत सरकार ने न्यूनतम टैक्स दरों पर खाद्य तेलों के आयात की अवधि को मार्च दो हज़ार पच्चीस तक बढ़ा दिया है। तो इस कदम के बाद, इस खबर के बाद भी बाजारों में तेजी जो है वो बहुत ज़्यादा तक टिकने का अनुमान नजर नहीं आ रहा है। इस खबर का असर बाहर बाजारों पर यह देखा जाएगा कि मौजूदा कीमतों में बहुत ज़्यादा बढ़त नहीं देखी जाएगी, कीमतों में गिरावट बनी रह सकती है। अब बात करते हैं रेट के बारे में, तो लोकल मिलों में भी नरमी दर्ज करी गई। वनस्पति, सोया, पामोलिन, सरसों, इन सब में गिरावट के साथ कारोबार देखा जा रहा है। वनस्पति में बावर्ची ब्रांड में पंद्रह किलोग्राम का रेट चौदह सौ बीस है। पामोलिन में पंद्रह किलोग्राम कीमतें चौदह सौ बीस चल रही हैं। एक लीटर का रेट चौरासी रुपये देखा जा रहा है। बावर्ची बावर्ची ब्रांड में बात करते हैं सोया ऑयल के बारे में, पंद्रह सौ तीस रुपये का रेट चल रहा है। यहाँ पर पंद्रह किलोग्राम का सोया ऑयल में एक लीटर कीमतें बानवे रुपए। फॉर्च्यून में पंद्रह लीटर का रेट पंद्रह सौ अस्सी है, एक लीटर का रेट एक सौ आठ चल रहा है। बेस्ट चॉइस में सोया रिफाइंड में एक लीटर कीमतें चौरानवे है। पामोलिन में एक लीटर का रेट बयासी रुपए चल रहा है। बिनौला में आठ सौ सत्तर रुपए का रेट बाजारों में आपको यहाँ से देखने को मिल सकता है। सनफ्लावर की कीमतें नौ सौ पंद्रह रुपए देखी जा रही हैं। इसके बाद बात करते हैं उत्तर प्रदेश के बारे में, तो होलसेल के बाजार में भी नरमी दर्ज करी गई है। राइस ब्रांड का रेट इक्यासी रुपए, सोया ऑयल कीमतें बानवे रुपए देखी जा रही हैं। सोया डियो का रेट भी कम होकर नब्बे रुपए हो चुका है। मस्टर्ड कीमतें एक सौ आठ है, एक्सप्रेस का रेट एक सौ छह है। पामोलिन में आप पचासी रुपए का रेट बाजारों में देखकर चल सकते हैं। ओवरऑल ट्रेंड निगेटिव देखा जा रहा है विदेशी बाजारों को देखते हुए और जितने भी इम्पैक्ट है उन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए, और एक्सपायरी भी चल रही है, तो इन सारी वजह से मार्केट में बहुत ज़्यादा तेज़ी आने का अनुमान नहीं है। सीमित दायरे पे आपको यहाँ से कारोबार देखने को मिल सकता है और बाजारों में आप यहाँ से गिरावट पर खरीदारी ज़रूर कर सकते हैं। इसके अलावा दिसंबर जो महीना है वो ऑलमोस्ट खत्म होने वाला है, एक्सपायरी भी चल रही है, तो जनवरी का महीना कैसा रहने वाला है, खाद्य तेल के मार्केट में कैसा कारोबार देखा जाएगा आने वाले समय में, आपको क्या लेवल देखने को मिल सकते हैं, खरीदारी या बिकवाली, ये सारी चीज़ें जानने के लिए आप हमारा मॉर्निंग नाइन थर्टी का लाइव सेशन ज्वाइन कर सकते हैं। स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट करके व्हाट्सअप या कॉल करके आप अभी नाइन थर्टी लाइव सेशन कैसे ज्वाइन करें और आपको इसमें जानकारी कैसे मिल सकती है, सारी जानकारी आप नंबर से ले सकते हैं। तो आज की खबरों में सिर्फ इतना ही। वीडियो अगर आपके लिए यूजफुल होता है तो आप वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए और अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में हमें जरूर दीजिए। मिलते हैं आपसे अगली खबरों के साथ, तब तक के लिए stay healthy, stay safe. Thanks for watching. Bureau report, news market 24।